दोस्तों नमस्कार, मैं Utkarsh Dwivedi और क्रैश कोर्स की शुरुआत में आपका स्वागत है। आज शुरुआती वीडियो है। मैंने आपसे पहले ही बताया था कि नेटवर्क के कारण दो तीन दिन लेट हो सकता है, लेकिन जब एक बार नेट मेरे पास हो जाएगा उपलब्ध तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई समस्या नहीं होगी और हम लाइव भी आ पाएंगे। तो इस महत्वपूर्ण कोर्स से आप अवश्य जुड़ें। सारे वीडियोस देखने के लिए playlist में भी जा सकते हैं, प्लस एक नया मैं ग्रुप बना दे रहा हूँ, उसका लिंक बहुत जल्द आपको उपलब्ध करा दूंगा। तब तक आप लोग जय हो स्टडी जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, कॉमन ग्रुप, उसमें आप अवश्य ज्वाइन हो लें। इसके अलावा मैं अपने फेसबुक ग्रुप पे जय हो स्टडी पे भी जो लिंक है Telegram Channel का वो अवश्य दूंगा, आप लोग उससे जुड़कर लाभ उठाएं। चलिए अब हम आपको बता दूं, क्रैश कोर्स की रूपरेखा ये रहेगी कि ए टू जेड सब कुछ कवर होगा। पहली बात तो आपको मैं क्लियर कर दूं। दूसरी बात है, ये थोड़ा सा क्रमबद्ध बहुत ज़्यादा नहीं होगा, टू द पॉइंट होगा, चूंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जा रहा है, लेकिन फिर भी बेसिक चीज़ों को लेकर के ही हम आगे बढ़ेंगे। तो बेसिक क्वेश्चन मतलब प्रत्येक वीडियो में आपको थ्योरी भी मिलेगी, क्वेश्चंस मिलेंगे, फैक्ट्स भी मिलेंगे, ठीक है। तो तीनों का कॉम्बो होगा आपके पास। पारिस्थितिकी तंत्र की बात करें तो एक भौगोलिक तंत्र जिसमें जैविक समुदाय जैविक पदार्थों और ऊर्जा के साथ अंतःक्रिया करते हैं, बस इतना ही। कोई आपसे पूछे कि क्या है पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? एक भौगोलिक निकाय है या तंत्र है जिसमें वहां पर रहने वाले जैविक समुदाय वहां उपलब्ध अजैविक पदार्थों और ऊर्जा के साथ समागम या अंतःक्रिया करते हैं, वही पारिस्थितिकी तंत्र है। आगे बढ़ेंगे, पारिस्थितिकी क्या है फिर? आप पारिस्थितिकी भी पढ़ते होंगे, पारिस्थितिकी तंत्र भी पढ़ते होंगे। कुछ नहीं, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र के वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी कहते हैं। ओके, तो पारिस्थितिकी तंत्र के अध्ययन के विज्ञान को पारिस्थितिकी कहते हैं। पारिस्थितिकी अर्थात जो अध्ययन है पारिस्थितिकी तंत्र का, वो दो प्रकार से किया जाता है, स्वपारिस्थितिकी और समपारिस्थितिकी। स्वपारिस्थितिकी क्या है? ये किसी इकाई और जीव का जब अध्ययन किया जाता है पारिस्थितिकी तंत्र में, तब हम उसको स्वपारिस्थितिकी कहते हैं। समपारिस्थितिकी किस, किसको कहते हैं? जब जीव के समूह, किसी एक इकाई, किसी एक जीव के स्थान पे जब किसी पारिस्थितिकी तंत्र में समस्त जीव समूह जो है उसका अध्ययन किया जाता है, तब हम उसको समपारिस्थितिकी कहते हैं। पर्यावास फिर क्या है? तो पर्यावास वह भौतिक पर्यावरण होता है जिसमें कोई जीव निवास करता है, ठीक है। तो जीव जहां पर निवास करता है वही आवास या पर्यावास है।
अब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्या है, तो प्रकाश संश्लेषण से भी प्रश्न आते हैं, इसकी कुछ बेसिक चीज़ें हैं ध्यान रखिएगा जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा। पहली बात तो प्रकाश संश्लेषण क्या है, तो सीधी सी बात है कि पौधे जिस प्रक्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं अपना, उसको प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश क्यों जुड़ा हुआ है इसके नाम के आगे? क्योंकि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य के सूर्य के प्रकाश से ही जो ऊर्जा मिलती है, उस ऊर्जा को प्राप्त करने के बाद पौधे जो पर्णहरित होता है उनके पत्तियों में, पर्णहरित मतलब पर्ण मतलब पत्ती है ना, पर्ण मतलब पत्ती, तो पत्तियों में जो पर्णहरित होता है उसके उसमें ऐसा गुण होता है कि वो भोजन बनाने की क्रिया वो करता है। उसमें होता है क्या भोजन बनाने की प्रक्रिया में? उसमें होता यह है कि कार्बन डाइऑक्साइड और जल, प्रकाश और तापमान, जो तापमान की उपस्थिति में ग्लूकोज जल के साथ ऑक्सीजन बनाते हैं, ये प्रकार से ये भोजन बनाते हैं और ऑक्सीजन इस प्रक्रिया में निर्मुक्त होती है। एक प्रश्न आता है कि किस किस कारक की जरूरत नहीं होती प्रकाश संश्लेषण क्रिया में, तो वो कारक कौन सा है? ऑक्सीजन, इसकी जरूरत नहीं होती है। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, जल चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए, तापमान चाहिए और पर्णहरित, ये चीजें होनी चाहिए। प्रकाश संश्लेषण न सिर्फ प्राकृतिक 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 रूप से तो मौजूद ही है, सूर्य के प्रकाश के माध्यम से हमको प्राप्त होता है, मतलब पौधों को प्राप्त होता है, लेकिन क्या मानव निर्मित हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। अगर पूछा जाए कि क्या मानव निर्मित या कृत्रिम भी तरीके से प्रकाश संश्लेषण क्रिया हो सकती, बिल्कुल हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती है। लेकिन जो मानव करेगा वो सूर्य के बराबर थोड़ी नहीं कर सकेगा। तो मानव तो मच्छर के बराबर भी नहीं है सूर्य के बराबर, तो मानव कितना भी कृत्रिम कर ले उतना प्रभावशाली नहीं कर सकता। हालांकि चाइना प्रयास कर रहा है कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, जो है कई ऐसे स्थान, दुर्गम स्थान हैं जहां पे वो इसका प्रयोग करके पौधों को जो है बढ़ावा देना चाहता है, वृक्ष वृक्षों को बढ़ावा देना चाहता है, वन को बढ़ावा देना चाहता है। तो देखते हैं भविष्य में कितना संभव होगा। कृत्रिम सूर्य का निर्माण करने की चीन की चाह है, तमाम अन्य देशों की भी चाह है, ये चाह कितना वो सफल कर पाएंगे भविष्य में देखा जाएगा। तो सूर्य तो अपने आप में एक हाइड्रोजन बम है, कभी चर्चा करेंगे इसके बारे में कैसे है। फिलहाल जहाँ पर जानना है कि हाँ कृत्रिम हो सकता है तो हो सकता है। कृत्रिम मतलब जैसे एक बंद कमरे में आपने एक प्रयोग पढ़ा होगा बचपन में, बंद कमरे में प्रकाश अर्थात आप बल्ब जला दीजिए, उसके नीचे किसी पौधे को रख दीजिए, आप देखेंगे कि उसकी प्रकाश की उपस्थिति में वो बढ़ रहा है। बढ़ रहा है मतलब अर्थात उसको भोजन मिल रहा है तभी तो बढ़ रहा है वो, अर्थात प्रकाश संश्लेषण क्रिया हो रही है, कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण होता है। तो होता है, स्टेटमेंट सही होगा जब भी आएगा, ठीक, लेकिन सीमित उपयोग है इसका।
ट्रिगर कारक क्या होता है? तो ये कारक जो आप देख रहे हैं ना, ये कारक कहाँ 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 गया, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश, तापमान, पर्णहरित। कहीं कहीं ऐसे क्षेत्र हैं इनकी विषमता होती है जहाँ कहीं पर सूर्य का प्रकाश कम होगा, कहीं ज़्यादा होगा, कहीं तापमान कम होगा, कहीं ज़्यादा होगा, कहीं पर्णहरित युक्त जो अर्थात जो पौधे हैं वो कम होंगे, कहीं ज़्यादा होंगे, कहीं कार्बन डाइऑक्साइड कम मात्रा में मिलेगा, कहीं ज़्यादा मिलेगा, कहीं जल की प्राप्ति कम होगी, जल किसी जो जल संसाधन है कम होंगे, कहीं ज़्यादा होंगे। तो किसी ऐसे स्थान पे जहाँ पे इन जो कारकों का किसी एक कारक का प्रभाव बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उस कारक को हम ट्रिगर कारक कहते हैं। जैसे कहीं पर जैसलमेर जैसलमेर में वर्षा हो जाए तो उसमें किस कारक की भूमिका सर्वाधिक रहेगी, तो वो कारक जो है वहाँ पे ट्रिगर कारक कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ट्रिगर कारक वो कारक कहलाएगा। अब खाद्य स्तर की बात करें, खाद्य स्तर या पोषण स्तर जिसको कहते हैं, ये पारिस्थितिकी तंत्र में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है उसी के स्तर को कहते हैं खाद्य स्तर। विभिन्न स्तरों में ऊर्जा का प्रवाह होता है निम्न स्तर से उच्च स्तर की तरफ, तो उसको क्या कहते हैं? खाद्य स्तर कहते हैं। इसमें प्रथम स्तर, द्वितीय स्तर, तृतीय स्तर, चतुर्थ स्तर और एक और स्तर जोड़ सकते हैं इसमें वियोजकों के स्तर को, तो कुल मैक्सिमम पांच स्तर हो सकते हैं इसमें। ठीक है, वियोजक भी इसमें जोड़ लें तो ये पांच स्तर कुल हो सकते हैं, लेकिन मुख्यतः चार स्तर होते हैं। सामान्यतः अगर पूछा जाए चार स्तर, अधिकतम पूछा जाए तो पांच स्तर। ये ऐसा पूछता है तो ध्यान रखिएगा, सामान्यतः अधिकतम। तो प्रथम स्तर में स्वपोषित पौधे अर्थात स्वपोषित जो आ, मतलब कि जैविक पदार्थ, जैविक जो समुदाय है, जो समूह है वो आएंगे। इनको उत्पादक कहते हैं, अर्थात ये उत्पादन करते हैं। जैसे पौधे हैं, सूर्य की उपस्थिति में वो भोजन बनाते हैं, जैवभार का निर्माण करते हैं और इस जैवभार को ही शाकाहारी जीव प्राप्त करता है। तो ये द्वितीय स्तर में आते हैं शाकाहारी जीव, जिनको प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता इनको कहते हैं। शाकाहारी जीवों को खाने वालों को मांसाहारी जीव कहते हैं। ये तृतीय स्तर में आते हैं, पोषण स्तर में, इनको द्वितीयक उपभोक्ता कहते हैं। चतुर्थ स्तर में मनुष्य जैसे प्राणी आते हैं जो सर्वाहारी अर्थात मांस भी खाते हैं, शाक भी खाते हैं। तो ये मनुष्य जो है तृतीय उपभोक्ता स्तर में आता है, पोषण स्तर में आता है। प्रत्येक आहार स्थानांतरण में ऊर्जा का लगभग 90% जो है क्षयित हो जाता है। ध्यान रखिएगा, 90% लगभग नष्ट हो जाता है, 10% ऊर्जा ही स्थानांतरित हो पाती है। तो प्रत्येक आहार स्थानांतरण में ऊर्जा का लगभग 90% क्षयित हो जाता है, और जब क्षय हो जाएगा तो बचेगा 10%। तो जब दूसरा वाला खाएगा उसे तो उसके पास कितना जाएगा? मात्र 10%। इस 10% का 90% यहाँ पे खर्च हो जाएगा इस ऊर्जा स्तर वाले प्राणी में।
बाकी जो इसको खाएगा उसमें कितना जाएगा, बचा हुआ दस प्रतिशत। तो इस ढंग से कम होता जाता है ऊर्जा, एक स्तर से दूसरे स्तर में ऊर्जा क्या हो जाती है, कम होती जाती है। निम्न से उच्च ऊर्जा स्तर में जाने पे ऊर्जा क्या हो जाती है, कम होती जाती है। और यही कारण है कि ज़्यादा ऊर्जा स्तर नहीं हो सकते हैं, मात्र पाँच अधिकतम हो सकते हैं, पाँच के बाद जो है संभव नहीं, क्योंकि ऊर्जा बच नहीं पाएगी। हालांकि ऊर्जा समाप्त नहीं होती है, ऊर्जा का आपने नियम पढ़ा होगा कि ऊर्जा जो है द्रव्यमान में और द्रव्यमान ऊर्जा में परिवर्तित होती रहती है, ठीक है, लेकिन ऊर्जा समाप्त नहीं होती है कभी भी। और शायद 2019 पीसीएस में यहाँ से प्रश्न भी आया था कि ऊर्जा एक स्तर से दूसरे स्तर में क्या होती है, तो कम होती जाती है, ध्यान रखिएगा। खाद्य श्रृंखला क्या होती है, तो अभी आपने जो ऊर्जा स्तर पढ़े, तो ऊर्जा का निम्न पोषण स्तर से उच्च पोषण स्तर में आपको हमने बताया स्थानांतरण होता है। क्यों स्थानांतरण होता है कि उच्च पोषण वाले जो है, जैसे कि उत्पादक हैं, भोजन बनाया, उसका जो प्राथमिक उपभोक्ता है उसने ग्रहण किया, प्राथमिक उपभोक्ता भी बच थोड़ी नहीं पाएंगे, उनको द्वितीय उपभोक्ता ना ग्रहण करेंगे, फिर उसके बाद जो ऊपर वाला होगा भाई वो खाएगा उसको। ऊपर वाले और शाकाहारी को भी, दोनों को खाने वाले भी लोग हैं, मानव जैसे हैं, सर्वाहारी सब सब मार कर खा जाएगा, जैसे चाइना में खाया ही, देख रहे हैं ना परिणाम उसका। तो ऊर्जा का निम्न पोषण स्तर से उच्च पोषण स्तर में जो स्थानांतरण होता है तो एक श्रृंखला बन जाती है। इसी श्रृंखला को हम खाद्य श्रृंखला कहते हैं। सीधी सी बात है, घास को कीड़े खाएंगे, कीड़े को मेढक खाएगा, मेढक को सांप खाएगा, सांप को मोर खाएगा, मोर को लोमड़ी खाएगा, लोमड़ी को शेर खाएगा, ठीक है ना। और शेर को कौन खाएगा? शेर को मानव खाएगा भाई, पाएगा तो खा ही जाएगा, खाते ही होंगे, है ना। और मानव कौन खाएगा? मानव का मानव को या तो शेर खाए खाए, ठीक, या फिर मानव को मानव खा जाए, या फिर मानव जब कहीं पर उसका शव पड़ा रहेगा तो वियोजक खाएंगे उसको, किसी को भी खाएंगे, वियोजक किसी को भी खा सकते हैं, है ना, उनका नाम ही वियोजक है। तो चारण खाद्य श्रृंखला और अपरद खाद्य श्रृंखला दो प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं होती हैं। चारण मतलब जो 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 है, जो स्वयं जो है या तो उत्पादकों पर या फिर उपभोक्ताओं पर निर्भर होते हैं, ठीक है। लेकिन अपरद खाद्य श्रृंखला क्या होती है? अपरदन से संबंधित होते हैं। ये सरल बनाते हैं। जब मृत हो जाता है कोई जंतु तो उसको, उसमें जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनको सरल बनाते हैं, अन्य जो खनिज होते हैं उनको सरल बनाते हैं और निर्मुक्त करते हैं, जिसको भू जैव और रासायनिक चक्र भी कहते हैं। तो अपरद खाद्य श्रृंखला में क्या है, पहले मृत जीवी, फिर वियोजक मृतजीवी खाएंगे, फिर मृतोपजीवी वियोजकों को खाएंगे, फिर ऐसा नहीं है कि मृतोपजीवी बचे रहेंगे, इनके भी भक्षक होते हैं जिनको मृतोपजीवी भक्षक कहे जाए। तो ये अपरत खाद्य श्रृंखला भी एक बार पूछी गई UPPSC में, तो ये क्रम याद रखिएगा। जो मृतोपजीवी मतलब मृत पर आधारित, जो मृत शरीर पर जीवित रहते हैं वो मृतोपजीवी हैं। लिंडमैन ने 10% ऊर्जा का नियम जो अपनी अभी हमने आपको बताया कि 10% ऊर्जा ही स्थानांतरित होती है, बाकी 90% जो है वो व्यय हो जाती है ऊर्जा किसी पोषण स्तर पर, 10% ही ट्रांसफर होती है। तो 10% ऊर्जा का नियम किसने दिया था? लिंडनमैन या लिंडमैन ने दिया था, ये ध्यान रखिएगा। कोई खाद्य श्रृंखला अधिकतम कितने स्तर की हो सकती है? तो हमने आपको बताया अधिकतम 5 स्तर की हो सकती है, सामान्यतः 4 स्तर की होती है। पारिस्थितिकी पिरामिड क्या होता है? तो खाद्य स्तर को एक मॉडल, अगर आपसे पूछा जाए पारिस्थितिकी पिरामिड बहुत सुने होंगे आप, क्या होता है? तो पारिस्थितिकी पिरामिड जो होता है ये खाद्य स्तर अभी आपने जो पढ़ा उसको एक मॉडल के द्वारा समझाने की कोशिश होती है। किसी पिरामिड में 4 या 5 स्तर हो सकते हैं। कितने? 4, जैसे आपने खाद्य स्तर जैसे है। तो पारिस्थितिकी पिरामिड भी 3 प्रकार का होता है। संख्या का पिरामिड से दर्शाते हैं, जैवभार के पिरामिड से दर्शाते हैं और ऊर्जा के पिरामिड से दर्शाते हैं। इसमें सबसे नीचे जो होगा उत्पादक होगा, फिर प्राथमिक उपभोक्ता, फिर द्वितीयक उपभोक्ता, फिर तृतीयक उपभोक्ता। संख्या, भार और ऊर्जा के आधार पर हम निरूपित करते हैं इनको। इसमें ध्यान देने वाली बात है कि जब उत्पादकों की संख्या या भार या ऊर्जा उपभोक्ताओं की तुलना में अधिक होगी तब वो पिरामिड क्या होगा? सीधा होगा। जब उत्पादक अधिक संख्या में रहेंगे, उत्पादकों का भार अधिक रहेगा या फिर उत्पादकों में ऊर्जा अधिक रहेगी। जैसा कि आपने पढ़ा कि उत्पादकों में ऊर्जा सबसे ज़्यादा रहती है, क्यों? क्योंकि प्रत्येक उच्च स्तर पर ऊर्जा घटती चली जाती है, 10% ही ऊपर पहुंच पाएगी, उसका 10% ऊपर पहुंच पाएगी, तो इस ढंग से घटती जाती है। तो सबसे ज़्यादा किस में रहेगी? उत्पादक में। तो हमेशा जो है याद रखिएगा, जो ऊर्जा का पिरामिड होगा वो सीधा ही होगा। ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होगा, लेकिन संख्या और जैवभार का पिरामिड वो परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है, बदलता रहता है। जैसे संख्या में यदि आप देखें, संख्या पिरामिड में, तो घास पिरामिड में घास तो बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, तो घास की मात्रा ज़्यादा होगी, कीड़ों की मात्रा उसके बाद होगी और मेढकों की संख्या सबसे कम होगी जो कीड़ों को खाते हैं। तो ये जो पिरामिड होगा सीधा होगा।
अगर हम झाड़ी पिरामिड में, झाड़ी पारिस्थितिकी तंत्र में देखें तो झाड़ी केवल छोटी सी झाड़ी होगी जिसमें चार पाँच या दस या बीस पौधे लगे होंगे, गिनती में होंगे, और जीवाणुओं की संख्या जो झाड़ी में होती है बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे उत्पादक क्या हो गया, कम हो गया, उपभोक्ता अधिक हो गया, तो ये पिरामिड जो है उल्टा हो गया। ठीक, और संख्या में हालांकि इसका एक अपवाद भी है। अपवाद आप रामबाइडल, ये शेप जो है रामबाइडल शेप इसको बोलते हैं, इसमें पिरामिड जो है वो अनियमित प्रकार का आपको भी मिल सकता है। जैसे ये अपवाद आपको दिख रहा होगा, जैसे ये एक वृक्ष है मान लीजिए, तो वृक्ष एक है तो संख्या में जो है सबसे नीचे हो जाएगा, तो उल्टा होना चाहिए था कि वृक्ष पे चिड़िया जो है उनकी संख्या ज़्यादा रहेगी, संख्या अगर देखी जाए तो। लेकिन सर्प अगर उस वृक्ष में है तो उनकी संख्या कम है चिड़िया से, तो उपभोक्ता स्तर में सर्प चिड़िया से ऊपर आता है। तो ऐसे में न तो उल्टा बनेगा न तो सीधा बनेगा, और ये हो जाएगा अपवाद। ये क्या हो जाएगा, अपवाद हो जाएगा। ठीक है ना। अब जैवभार के पिरामिड देखें, इसमें कोई अपवाद नहीं है, इसमें भी वही चीज, भार ज्यादा होगा उत्पादक का तो नीचे अर्थात सीधा बनेगा, कम होगा भार अगर उत्पादकों का तो फिर वो उल्टा बनेगा। जैसे ये कोई पारिस्थितिकी तंत्र है, घास पारिस्थितिकी तंत्र है। घास पारिस्थितिकी तंत्र में घास की जो, घास का जो भार होगा, जैव भार होगा, सबसे ज्यादा होगा कीड़ों और मेढकों की तुलना में यदि देखा जाए तो। कीड़ों और मेढकों की तुलना में देखा जाए कीड़े कम होंगे घास की तुलना में, और मेढक जो है कीड़ों की तुलना में कम होंगे, तो कम होता चला जाएगा। सबसे ज्यादा घास है, सबसे ज्यादा भार किसका है, घास का, और फिर कीड़ों का भार कम होगा और मेढक का भार फिर उससे भी कम होगा, क्योंकि कीड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। उनका अगर सामूहिक जैवभार देखा जाए, एक कीड़े से मेढक की तुलना मत करिए आप, संख्या में है और भार में भी ज़्यादा है, तो ये सीधा होगा। लेकिन अगर तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में देखा जाए तो ये हमेशा ही उल्टा होगा, ये ध्यान रखिएगा। तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में जो जैवभार का पिरामिड होगा वो हमेशा उल्टा होगा। बड़ी मछली, छोटी मछली और जो उसमें प्लवक होंगे, जिनकी छोटी मछली जिनका भक्षण करती है, प्लवक कम मात्रा में होंगे, उनकी जो प्लवकों की जो है का जैवभार जो है कम होगा। बार बार संख्या मेरे मुंह से निकल जा रहा है, सॉरी, तो कम होगा। फिर छोटी मछलियां उसको खाएं, छोटी मछलियों का उनसे ज़्यादा भार होगा। बड़ी मछलियों का भार बहुत ज़्यादा होता है, तो वो सबसे ऊपर और सबसे ज़्यादा उनका जैवभार रहेगा। तो यहाँ पे उत्पादक जो है वो कम जैवभार वाले हैं तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में, इसलिए हमेशा उल्टा होगा। और ऊर्जा का तो हमने आपको बताया ही।
अब आइए हम कुछ समसामयिकी पर्यावरण संबंधी प्रश्न करेंगे। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट जारी किया जाता है? किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? विश्व आर्थिक मंच, यूएनईपी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी और नीति आयोग भारत का। तो कौन इसको उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट जारी करता है या किया है? क्वेश्चन की संख्या जो है बढ़ाएंगे भी, लेकिन लाइव आने के बाद, ठीक है ना। आप लोग अभी ये पहला वीडियो है क्रैश कोर्स का, और नियमितता आने में हो सकता है एक दो दिन का समय लगे, क्योंकि मेरे वश में नहीं है ब्रॉडबैंड लगाना, वो लगते ही स्टार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट जारी किया जाता है? तो यह इसका उत्तर होगा, क्या होगा इसका उत्तर? UNEP, United Nation Environmental Programme के द्वारा ये उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट जारी किया जाता है। इसके अलावा यूएनईपी अन्य जो रिपोर्ट प्रमुख जारी करता है, global environment outlook, our planet report, Tundra report, atlas of our changing environment etcetera, अर्थात ये जो है महत्वपूर्ण है। इनके अलावा भी कई रिपोर्ट जारी करता है। दूसरा प्रश्न है ऊर्जा अंतराल रिपोर्ट 2019, जो कि दसवां संस्करण था, जो कि अभी आपने देखा यूएनईपी जारी करता है। उसके अनुसार कौन सा कथन सत्य है या है? तीनों कथन पढ़िए और बताइए कौन सा सत्य है या है। पहला है विगत दशक में, जो इसके पहले दशक था, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष 1.5% की दर से वृद्धि हुई है। दूसरा स्टेटमेंट है जी ट्वेंटी राष्ट्र सामूहिक रूप से कुल उत्सर्जनों के 78% हेतु जिम्मेदार था। जी ट्वेंटी राष्ट्र जो हैं, जितना उत्सर्जन पिछले दशक में हुआ है उसका 78% अकेले जी ट्वेंटी राष्ट्रों ने किया है। तीसरा है विगत चार दशकों में, विगत चार दशकों में शीर्ष चार उत्सर्जकों में जो प्रदूषक का उत्सर्जन है, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन है सॉरी, उसमें भारत भी शामिल है। शीर्ष चार में विश्व में भारत शामिल है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, केवल तीन सही है, तीनों गलत हैं, तीनों सही हैं, एक और तीन केवल सही हैं। तो आप उत्तर दे लीजिए, एक मिनट। इसका जो उत्तर होगा तीनों सही है, तीनों ही सही है। ध्यान रखिएगा, याद रख लीजिए इसको, एकदम रट लीजिए। विगत दशक में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष 1.5% की दर से वृद्धि हुई है। जी ट्वेंटी राष्ट्र सामूहिक रूप से कुल उत्सर्जनों के 78% हेतु जिम्मेदार हैं, जी ट्वेंटी राष्ट्र, जिसमें भारत भी शामिल है। विगत चार दशकों में शीर्ष चार उत्सर्जकों में भारत भी शामिल है, तो ये भी सही है। चाइना दूसरे नंबर पे, अमेरिका तीसरे स्थान पे, यूरोपियन यूनियन यूरोपीय संघ, और चौथे स्थान पे भारत। अगर राष्ट्र के रूप में देखा जाए तो तीसरे स्थान पे भारत आ जाएगा। तो इतना प्रमुख उत्सर्जक मुख्यतः अगर तीन देश देखें, चाइना, अमेरिका और भारत। ठीक है, अगर ईयू को निकाल दें तो ये तीन महत्वपूर्ण देश हैं। तो केवल ये तीनों ही सही होगा, सी इसका उत्तर होगा। तो चाइना, यूएसए, यूरोपीय यूनियन और भारत, इनका जो है अकेले इन चार दशकों में उत्सर्जन में पचपन प्रतिशत से अधिक का अकेले योगदान है पूरे विश्व में इन चार का, समझ लीजिए। हालांकि यूरोपियन यूनियन अपने आप में बड़े देश हैं, इसमें ज़्यादा देश शामिल हैं, ठीक है, तो लेकिन इन चारों का सम्मिलित रूप से देखा जाए तो पचपन प्रतिशत से अधिक का योगदान है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी वित्त पहल फाइनेंशियल इनिशिएटिव यूएनईपी एफआई के बारे में असत्य कौन सा है? देखिए असत्य सत्य में अंतर समझिएगा। यह उन्नीस सौ बानवे पृथ्वी शिखर सम्मेलन में अस्तित्व में आया। इसके द्वारा प्रतिवर्ष ग्लोबल राउंड टेबल सम्मेलन आयोजित किया जाता है। यह अंकटाड का संस्थापक सदस्य भी है। डी है सभी सत्य हैं, अर्थात कोई असत्य ही नहीं है, डी कह रहा है। चलिए इसका जो है बी वाला असत्य है, ठीक है। प्रतिवर्ष नहीं होता है, प्रति द्वितीय वर्ष होता है। ये टेक्निकल थोड़ा सा है। इसके द्वारा प्रति द्वितीय वर्ष में ग्लोबल राउंड टेबल सम्मेलन आयोजित किया जाता है और यह उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन में अस्तित्व में आया था। और अंकटाड, इसके अलावा अंकटाड के अलावा भी कुछ महत्वपूर्ण संगठन हैं जिनका यह संस्थापक सदस्य भी है। तो इसका जो उत्तर होगा बी होगा। देखिए UPPSC ऐसे क्वेश्चन बनाता है और डी अगर ये इस तरह का अगर ऑप्शन दे दिया तो आप ये तर्क दे सकते हो कि ये भी तो गलत है अगर देखा जाए। हाँ बिल्कुल गलत है, लेकिन आपसे ये उम्मीद की जाती है कि अगर आपने पढ़ाई की है तो आपको बी उत्तर ही टिक करना है। तो इसीलिए कहा जाता है मोस्ट अप्रोप्रिएट आपको आंसर लगाना है, इसमें आप चैलेंज नहीं कर सकते हैं आयोग को कभी भी। तो बी इसका उत्तर होगा, कोई बहस ही नहीं है इस बात पे। भारत ने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी के तहत वर्ष 2030 तक तीन लक्ष्य हैं, याद रखिएगा, अभी मैं बताऊंगा। 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से, गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से लगभग, अब आपको पता होना चाहिए गैर जीवाश्म आधारित जो संसाधन हैं वो कौन कौन हैं और जो जीवाश्म आधारित हैं वो कौन कौन से हैं।
तो न पता रहेगा तो नहीं कर पाएंगे। तो पहली बात तो यही पता रहना चाहिए, बेसिक चीज़ें तो आपकी क्लियर रहनी चाहिए, तभी तो क्वेश्चन आप टैकल कर पाएंगे। तो गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधन, कोई बात नहीं, घबराइए मत, हम जब ऊर्जा संबंधी चीज़ों को पढ़ाएंगे तो आपको बेसिक इसमें पढ़ाएंगे। हालांकि अभी पर्यावरण चल ही रहा है तो आएगा, कॉन्सेप्ट में ही आ जाएगा सब। तो भारत ने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी के तहत वर्ष 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से लगभग कितना प्रतिशत संचयी विद्युत ऊर्जा स्थापित करने की क्षमता का लक्ष्य रखा है? तो आपके सामने ऑप्शन है पैंतीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत और तैंतीस प्रतिशत। तीन लक्ष्य हैं, तीनों में कंफ्यूज आ जाते हैं सब, तो आज हम रटा देंगे आपको तीनों लक्ष्य, हम्म, कोने में लिख दिए हैं। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा बी, चालीस प्रतिशत, ठीक है ना। तो तीनों लक्ष्य पढ़ लीजिए। 2005 के स्तर की तुलना में 2030 तक पहला लक्ष्य है जीडीपी के सापेक्ष जो उत्सर्जन तीव्रता है कार्बन डाइऑक्साइड की, वो कितना करना है, 33 से 35 प्रतिशत तक कम करना है जीडीपी के सापेक्ष, ध्यान रखिएगा 2005 के स्तर की तुलना में। और कब तक, 2030 तक। 2030 तो कॉमन है तीनों लक्ष्यों में, 2030 तक प्राप्त करना। दूसरा क्या है, जो ये प्रश्न है कि गैर जीवाश्म आधारित जो ऊर्जा क्षमता है वो 40 प्रतिशत तक ये विकसित करनी है 2030 तक। तीसरा क्या है, 2030 तक 2.5 से 3 बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर अतिरिक्त कार्बन सिंक का उत्पादन या ये प्राप्त करना है कार्बन सिंक। तो ये तीन लक्ष्य हैं, तीनों लक्ष्य रट लीजिएगा, पूछा ही पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में। एक और प्रश्न है, चलिए एक प्रश्न और है। हाई माउंटेन समिट हाल ही में किसके द्वारा आयोजित की गई? हाई माउंटेन समिट हाल ही में किसके द्वारा आयोजित की गई? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, यूनेस्को या इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका उत्तर है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि वो डब्ल्यू एम ओ ने ये आयोजन किया था, हाई माउंटेन समिट डब्ल्यू एम ओ, ठीक है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने डब्ल्यू एम ओ द्वारा। अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूंगा, परीक्षा खबरी सुबह साढ़े आठ बजे कई बार हमने चर्चा की है, डब्ल्यू एम ओ का मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय कहाँ है? आपके सामने चार ऑप्शन हैं। पहला है न्यूयॉर्क, दूसरा है जेनेवा, तीसरा है लंदन और चौथा है नन ऑफ these. अब आपको न्यूयॉर्क, लंदन और जेनेवा में से एक लगाना है। डब्ल्यू एम ओ विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? इसका आप उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy Learning App पर आप प्लस कोर्सेज Subscription ले सकते हैं। चाहे आप UPPSC की तैयारी की किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, खंड शिक्षा अधिकारी, R O R O, U P P C S या UPPSC में लेखपाल या फिर अन्य जो वैकेंसीज आती हैं ग्रुप सी की, सब इंस्पेक्टर यूपीएसआई की तैयारी, मतलब कोई भी तैयारी आप उत्तर प्रदेश की कर रहे हैं या फिर UPSC करना चाहते हैं, बीपीएससी करना चाहते हैं, एमपीपीएससी करना चाहते हैं, राजस्थान पी, मतलब कुछ भी आप यहाँ पे एनडीए करना चाहते हैं, जो भी आप ए टू जेड कोर्स करना चाहते हो, Subscription यहाँ पर ले सकते हो। यहाँ पर Subscription का आपको दिया रहेगा प्लस Subscription, जैसे UPPSC, UPPSC का Subscription लेना हुआ तो वहाँ पर जितना भी है पे आपको Subscription चार्जेस हैं वहाँ पर लिखे मिल जाएंगे। कंटिन्यू करने पे आपको यहाँ पर रेफरल कोड डालने के लिए आएगा और रेफरल कोड में आपको UD10 यूज़ करना है। आप एक साल या दो साल या जितनी मंथ की आप लेना चाहते हो ले सकते हो, Subscription आपके ऊपर है। उतने समय के लिए वो सब मतलब वो जैसे आप UPPSC, UPPSC Subscription ले रहे हैं तो ये आपकी सीट रिजर्व हो जाती है। कोई भी क्लास, लाइव क्लास आई हुई या फिर आने वाली, वो आप ले सकते हैं। सबसे बढ़िया फ़ायदा यहाँ होता है कि एक टाइम लिमिट में, एक टाइम पीरियड में, निश्चित टाइम पीरियड में कोई सब्जेक्ट समाप्त होता है और आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, ऑप्शनल हो या फिर जीएस के सब्जेक्ट हो, प्री मेंस सब कर सकते हैं, quiz, test, doubt clearing session आप ले सकते हो किसी भी समय, ठीक है ना। तो ये आप चाहें तो ले सकते हैं। UD10 ये रेफरल कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, क्योंकि तब आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, छूट मिल जाएगी आपको जो मूल्य रहेगा उसमें भी। और एक वर्ष दो वर्ष के आप Subscription चार्जेस अगर देखें तो दो वर्ष का Subscription चार्ज लेना आपके लिए बहुत ही सही पड़ रहा है, सस्ता पड़ रहा है। तो आप जब भी लीजिए दो वर्ष का लीजिए, मेरा ये सजेशन आपके लिए रहेगा। तो जो लोग ले चुके हैं ऑलरेडी वो हमको nine four five three double seven five zero three nine पे संपर्क कर लें, ठीक है। हम आपको इसके बारे में कोई भी अगर डाउट होता है तो हम आपको बताएंगे। बाकी अगर कोई आपके डाउट्स हों तो आप हमको बता सकते हैं। फ़िलहाल आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।